ओके, तो आज मेरे पास जो प्रोडक्ट है ये आप में से काफ़ी सारे लोगों की काफ़ी टाइम से डिमांड पे था और ये स्पेशली Samsung यूज़र्स के लिए है। तो अगर आपके पास कोई भी Samsung का smartphone है तो ये I think आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो हो सकता है, स्पेशली अगर आप एक क्रिएटर हो। और ये रिसेंटली जब मैंने एक्सेसरीज़ की रिगार्डिंग वीडियो बनाया था वहाँ पर भी मैंने आप लोगों को बताया था कि मैंने इस प्रोडक्ट को ऑर्डर कर चुका हूँ। तो ये रहा वो प्रोडक्ट, ये एक type C to three point five M M वाला ये एडाप्टर है। और बॉक्स के अंदर आप देखो क्या मिला है मुझे, फिफ्टी रुपीज़ का कैशबैक अगर मैं यहाँ पे इसे रिव्यू करता हूँ तो। बाकी हम ओरिजिनली देखेंगे कि प्रोडक्ट क्या है, कैसा है। और ये अभी के टाइम पे बहुत सारे कंपनीज बहुत सारे करते हैं इस तरीके का, अगर मैं फाइव स्टार दूंगा तभी मुझे पचास रुपये मिलेगा। और ना जाने इसे बहुत सारे लोग करते हैं, जो कि मेरे ख्याल से बिल्कुल सही बात नहीं है, क्योंकि आप तो रिव्यूज़ देख के ही कहीं ना कहीं प्रोडक्ट को पसंद करते हो, वहाँ पे फ़िल्टर करने का भी ऑप्शन मिलता है। और अगर ऐसा ये ब्रांड्स करेगा तो फिर कैसे चलेगा। तो एक्चुअल में अगर प्रोडक्ट कैसा है इसके बारे में हम बात करेंगे। और वैसे अगर मैं इसकी एमआरपी की बात करूँ तो सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो मेंशन है। तो मेरे पास यहाँ पे दो माइक है, एक ऑब्वियसली जो बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं बोया का बी वाई एम वन, और दूसरा है ये माउनो का। और इसके अलावा एक मेरे पास ईयरफोन भी है जो कि सनहाइज़र का है एम एक्स वन सेवेंटी। अभी के समय पे तो मिलना मुश्किल है, लेकिन मेरा पुराना था और एक तरफ से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये माइक है। क्या कैसे अभी मैं आप लोगों के सामने ही टेस्ट करूंगा एंड बताऊंगा कि ये प्रोडक्ट एक्चुअल में कैसा है। और एक चीज़, हाँ, सपोर्ट तो कर गया है, क्योंकि अगर सपोर्ट नहीं करता तो यहाँ पे ये वार्निंग आता। और अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं, फिर से लगाता हूँ, ये देखो लग गया, यहाँ पे कोई भी एरर मैसेज नहीं आया, that means कि ये लग चुका है। तो ईयरफोन के देखते हैं कि क्वालिटी क्या कैसा आ रहा है, और मुझे इसका क्वालिटी एक्चुअल में कैसा है ये मालूम है, और अगर क्वालिटी वैसा नहीं है तो फिर मैं आप लोग को अभी बताऊंगा। माइक तो वैसे काम कर रहा है, तो हाँ ये तो अच्छे से काम कर रहा है ईयरफोन। अब देखते हैं माइक क्या कैसे काम करता है।
ओके, तो सबसे पहले फ़ोन से टेस्ट कर लेते हैं। और ये जो अभी रिकॉर्ड हो रहा है फ़ोन की डायरेक्ट इंटरनल माइक से हो रहा है। तो अभी आप यहाँ पे क्वालिटी देख सकते हो कि फ़ोन का जो इंटरनल माइक है उसका क्वालिटी क्या है, कैसा है। एंड अभी हम लगाएंगे इस एडाप्टर के साथ सबसे पहले मोनो का जो माइक है इसे हम लगाएंगे एंड टेस्ट करेंगे एंड आप भी सुनना कि क्वालिटी क्या कैसे मिलता है।
ओके, सो फाइनली मैंने एडाप्टर को लगा चुका हूँ एंड अभी जो ये आप आवाज़ सुन रहे हो ये मनो के माइक से रिकॉर्ड हो रहा है। अभी आप सुनना एंड जज करो कि माइक का क्वालिटी क्या है, कैसा है। वैसे मैं यहीं पे रखता हूँ डिफ़ॉल्ट। एंड या आप नीचे मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि क्वालिटी आपको कैसा मिला। अभी हम लगाएंगे इस बोया बी वाई एम वन को इस एडाप्टर के साथ एंड फिर देखते हैं कि बोया वाले से कैसी क्या क्वालिटी मिल रहा है। ओके, तो अभी मैं बोया वाला लगा चुका हूँ, अभी ये मनो वाला मेरे हाथ में है, इसे हम यहाँ पे रखते हैं।
और अभी ये आवाज़ आ रहा है बोया बी वाई एम वन के थ्रू एडाप्टर के साथ, तो अभी आप जज कर सकते हो कि माइक का क्वालिटी क्या है, कैसा है। मैं यहाँ पे कोई भी ऑडियो को एडिट नहीं कर रहा हूँ, तो जो है जैसा है आपके सामने है। एंड अगर आप इसे और अच्छे से सुनना चाहते हो तो टेलीग्राम पे मैं इसका लिंक दे दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप जाके ज्वाइन कर लेना। एंड इस ऑडियो फाइल को आप डाउनलोड करके खुद से सुन सकते हो कि क्वालिटी क्या है, कैसा है, क्योंकि यूट्यूब के अंदर प्रोसेस भी होता है, तो आप ये चीज़ देख लेना।
और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, इस तरीके का प्रोडक्ट के अंदर आप देख सकते हो कोई भी ब्रांडिंग वगैरह नहीं है, तो सबसे पहले आप लोकल मार्केट जाके आप चेक कर सकते हो, वहाँ पे मे भी आपको सस्ता मिल जाए। अदरवाइज़ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप यहाँ से इस प्रोडक्ट को BUY कर सकते हो। लेकिन हाँ, एक चीज़ याद रखना कि जैसे कि इसका कोई भी ब्रांडिंग नहीं है तो सेलर के पास अलग-अलग आता है, मे बी ये इंडिया मेड इंडिया प्रोडक्ट हो सकता है या फिर ये एक चाइनीज़ प्रोडक्ट भी हो सकता है, तो शायद आपकी बाल में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है या फिर ऐसा कुछ। तो जब भी आप इस प्रोडक्ट को BUY करो, मेक श्योर कि सेलर के सेलर रिप्लेसमेंट या फिर रिटर्न वाला ऑप्शन दे रहा है। मेरे वाले में है, अभी भी है, डेफिनेटली है, लेकिन आप जिस समय BUY कर रहे हो उस टाइम पे ये चीज़ ज़रूर से चेक कर लेना।
नाउ इसकी अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये सारे जो भी ब्रांड है, कोई भी तो एक तरफ से ब्रांड नहीं होता है, ना ही यहाँ पे कोई भी ब्रांड का लोगो है, लेकिन हाँ इसका जो बिल्ड क्वालिटी है, है वो अच्छा है। यहाँ पे हमें मेटल का देखने को मिलता है और ये जो केबल है ये भी ब्रेडेड केबल है, तो यहाँ पे बैंड होने का चांसेस भी नहीं है। बाकी हाँ ओवरऑल क्वालिटी अच्छा है। और मैंने इसे BUY किया था 299 में, मैंने आप लोगों को भी सजेस्ट किया था कि मैंने इसे BUY किया हूँ, अगर आप चाहो तो BUY कर सकते हो। एंड अगर आप लोगों को इस प्रोडक्ट को BUY करना है तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जाके वहां पे BUY कर सकते हो। बाकी आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी बात पर वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। अगर ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आगे देखना चाहते हो तो आई Digital Touch को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.